डियर स्टूडेंट, मैं श्रद्धा इंटर कॉलेज से इस्लाम सर आज आप लोग को बताऊंगा कक्षा दस में कि अवतल दर्पण में प्रतिबिंब का बनना। तो इसके अलग अलग कंडीशन है। तो पहला कंडीशन होता है कि जब वस्तु अनंत पर हो, उसके बाद धीरे धीरे वस्तु को हम समीप लाते हैं। तो अनंत से आने वाली प्रकाश किरणों को हम मुख्य अक्ष के समांतर मान लेते हैं। और यह हम बताए थे कि यदि प्रतिबिंब दर्पण के सामने बनेगा तो उसको हम कहेंगे वास्तविक है, यदि दर्पण के पीछे बनेगा तो उसको हम कहेंगे वह आभासी है। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए आज हम पढ़ेंगे अवतल दर्पण में प्रतिबिंब का बनना। तो पहला कंडीशन होता है कि जब वस्तु अनंत पर स्थित हो, तो देखिए अनंत पर स्थित है तो अनंत से आने वाली प्रकाश किरणों को हम मान लेते हैं मुख्य अक्ष के समांतर, और मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर जाती है। यह नियम में बताया गया था कि कौन प्रकाश किरण कहाँ से होकर जाएगी तो कहाँ से गुजरेगी, ठीक। तो लिखेंगे कैसे कि जब वस्तु अनंत पर स्थित हो तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब फोकस पर, दर्पण के सामने बन रहा है इसलिए वास्तविक और बिंदु के आकार का बनेगा, ठीक। पहला कंडीशन हो गया। दूसरा कंडीशन क्या होता है कि जब वस्तु धीरे धीरे अब समीप लाते हैं तो अनंत था यहाँ पर, अनंत से वक्रता केंद्र के बीच में लाएंगे, तो जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच में हो, इस कंडीशन में देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखिए चित्र है, यह दूर का जो माध्यम है इसको हम मान लेंगे अनंत, और जो इधर है यह वक्रता केंद्र, तो वस्तु यह हो गया अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में। तो देखिए पहला प्रकाश किरण ले जाएंगे हम मुख्य अक्ष के समांतर, और मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात कहाँ से होकर जाएंगी, फोकस से होकर जाएंगे। और दूसरा प्रकाश किरण ले जाएंगे वक्रता केंद्र से, और वक्रता केंद्र से होकर चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात उसी मार्ग पे क्या हो जाएगी, वापस हो जाएगी। अब बताइए दोनों वस्तु का प्रतिबिंब बन गया यहाँ पर, या जहाँ पर दो रेखाएं एक दूसरे को काटते हैं वहाँ पर उसका क्या बनेगा, प्रतिबिंब। परावर्तित किरण, यह बताया गया था। तो लिखा गया है कि जब वस्तु अनंत तथा वक्रता केंद्र के बीच में स्थित हो तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच, वस्तु का आकार बड़ा है लेकिन जो प्रतिबिंब बन रहा है वह देखिए छोटा बन रहा है, तो छोटा, ठीक, दर्पण के सामने, इसलिए आभासी की वास्तविक वास्तविक होगा। अब देखिए यदि प्रतिबिंब मुख्य अक्ष के ऊपर बन रहा है तो उसको कहेंगे सीधा, यदि मुख्य अक्ष के नीचे बन रहा है तो उसको कहेंगे उल्टा। तो देखिए यह प्रतिबिंब जो है वह मुख्य अक्ष के नीचे की ओर बन रहा है, इसलिए इसको हम कहेंगे उल्टा। तो लिखा गया है कि जब वस्तु अनंत तथा वक्रता केंद्र के बीच में स्थित हो तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच वस्तु से छोटा वास्तविक तथा उल्टा बनता है। अब देखिए अनंत था, अनंत वक्रता केंद्र के बीच, अब वस्तु को लेकर चल जाएंगे हम वक्रता केंद्र पर। तो अगला कंडीशन रहेगा, तो अगला कंडीशन क्या है कि जब वस्तु कहाँ स्थित हो, वक्रता केंद्र पर। तो लिखा गया है कि जब वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित हो तो वक्रता केंद्र पर यहाँ पर है, पहला प्रकाश के लिए जाएँगे मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात कहाँ से जाती है, फोकस से, यहाँ पर फोकस से आ गई। और दूसरा प्रकाश किरण यदि फोकस से ले जाएँगे तो वह परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। तो देखिए जब वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित है तो उसका प्रतिबिंब भी कहाँ बना, वक्रता केंद्र पर बना। दर्पण के सामने बना इसलिए कहेंगे वास्तविक बना, मुख्य अक्ष के नीचे बना इसलिए कहेंगे उल्टा बना, ठीक ना। और वस्तु के आकार के क्या बना, बराबर बना। तो लिखेंगे क्या कि जब वस्तु वक्रता केंद्र पर स्थित हो तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर वस्तु के आकार के बराबर वास्तविक तथा कैसा बनता है, उल्टा बनता है, ठीक। अगला कंडीशन देख लेते हैं कि जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच में स्थित हो तब के लिए देखते हैं क्या होता है। लिखे, देखिए यह हो गया वक्रता केंद्र और यह हो गया फोकस। तो वस्तु वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच में स्थित है और जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच में स्थित हो तो पहला प्रकाश के ले जाएँगे मुख्य अक्ष के समांतर, तो मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाले प्रकाश किरणें कहाँ से होकर जाएँगी, फोकस से। और दूसरा प्रकाश के लिए जाएँगे मुख्य फोकस से, तो मुख्य फोकस से होकर चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर। तो परावर्तित प्रकाश किरणें कहाँ काटी, वक्रता केंद्र और अनंत के बीच काटी। अतः इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, वक्रता केंद्र और अनंत के बीच। वस्तु है छोटा लेकिन उसका प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, बड़ा बन रहा है। मुख्य अक्ष के ऊपर बनेगा तो सीधा, मुख्य अक्ष के नीचे बन रहा है इसलिए क्या होगा, उल्टा। दर्पण के सामने बन रहा है इसलिए क्या होगा, वास्तविक। तो यहाँ पर लिखेंगे कि जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच में स्थित हो तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब अनंत तथा वक्रता केंद्र के बीच वस्तु से बड़ा वास्तविक तथा उल्टा बनता है, ठीक। अब अगला कंडीशन हम देख लेते हैं कि जब वस्तु जब वस्तु फोकस पर स्थित हो, तो जब वस्तु फोकस पर स्थित होगा तो हम प्रकाश के लिए जाएँगे। देखिए यहाँ पर फोकस है और इस फोकस पर एक वस्तु यह स्थित है, तो पहला प्रकाश के लिए जाएँगे हम मुख्य अक्ष के समांतर। मुख्य अक्ष के समांतर कोई भी प्रकाश कर जाएगी वह परावर्तन के पश्चात कहाँ से होकर जाएगी, फोकस से होकर जाएगी। और दूसरा प्रकाश किरण यदि हम वक्रता केंद्र से लेकर जाएं तो वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात उसी मार्ग में वापस। तो यह परावर्तित प्रकाश दोनों एक दूसरे के समांतर हैं। अब समांतर हैं तो समांतर किरणें अनंत पर मान लेंगे काटेगी, और देखिए जब भी काटेगी यह मुख्य अक्ष के नीचे काटेगी और बहुत दूर काटेगी अतः प्रतिबिंब बड़ा बनेगा। तो लिखेंगे कि जब वस्तु अवतल दर्पण के अवतल दर्पण के फोकस पर स्थित हो तो दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब अनंत पर वस्तु से बहुत बड़ा वास्तविक तथा उल्टा बनता है। वास्तविक क्या हो गया, क्योंकि वह दर्पण के सामने बनेगा। उल्टा क्यों हो गया, क्योंकि मुख्य अक्ष के नीचे बनेगा। और अनंत पर क्यों बना, क्योंकि यह मुख्य अक्ष के क्या है, समांतर।
अगला कंडीशन देखते हैं, जब वस्तु ध्रुव तथा फोकस के बीच में हो। देखिए पहले वस्तु अनंत, फिर वक्रता केंद्र अनंत के बीच, फिर उसके बाद वक्रता केंद्र, फिर वक्रता केंद्र फोकस के बीच, फिर फोकस। अब अंतिम कंडीशन जब वस्तु कहाँ स्थित हो, फोकस तथा ध्रुव के बीच में स्थित हो। तो जब वस्तु ध्रुव तथा फोकस के बीच में स्थित हो तो पहले चित्र देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए यह हो गया ध्रुव और यह हो गया फोकस। तो ध्रुव और फोकस के बीच में यह वस्तु ए भी रख दिया गया है। अब पहला प्रकाश के लिए जाएँगे मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरणें कहाँ से होकर जाएँगी, फोकस से। और दूसरा प्रकाश के लिए जाएँगे वक्रता केंद्र से और उसी। अब देखिए जब इन दोनों परावर्तित प्रकाश किरणों को आगे बढ़ाएँगे तो इनके बीच के फासले लगातार बढ़ रहे हैं। अब बढ़ रहे हैं तो आगे कभी क्रॉस नहीं करेंगे तो इनको हम क्या करेंगे, पीछे बढ़ाएँगे। अब बताइए पीछे बना दिए तो वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बन गया, और जब दर्पण के पीछे बन जाएगा तो वह वास्तविक है कि आभासी? आभासी, क्योंकि वास्तविक के लिए सामने और आभासी के लिए पीछे। मुख्य अक्ष के नीचे बनेगा तो उल्टा, मुख्य अक्ष के ऊपर बनेगा तो सीधा। तो बताइए प्रतिबिंब मुख्य अक्ष के कहाँ बना, ऊपर, अतः यह क्या हो गया, सीधा। तो लिखेंगे जब वस्तु ध्रुव तथा वक्रता, ध्रुव तथा फोकस के बीच में हो, जब वस्तु कहाँ स्थित हो, ध्रुव तथा फोकस के बीच में स्थित हो, तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे वस्तु से बड़ा। देखिए वस्तु छोटा है लेकिन उसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, बड़ा बन रहा है। वस्तु से बड़ा आभासी तथा सीधा बनता है। सीधा कैसे, क्योंकि मुख्य अक्ष के ऊपर है। आभासी कैसे, क्योंकि वह दर्पण के क्या है, पीछे। एक बार फिर से इसको देखिए, जब वस्तु फोकस तथा ध्रुव के बीच में रख देते हैं तो यहाँ पर यहाँ पर वस्तु रख दिए ए बी। पहला प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर जाने प्रकाश किरण कहाँ से, फोकस से। दूसरा प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से, वक्रता केंद्र से होकर जाने वाले प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर। तो दो यह दोनों प्रकाश किरणें लगातार इनके बीच की दूरी परावर्तित जो हो रही है वो बढ़ रही है, अतः इनको कैसे बढ़ाएँगे, आगे की ओर। और जब इनको हम आगे की ओर बढ़ाएँगे तो इनका प्रतिबिंब बन जाएगा दर्पण के पीछे, और दर्पण के पीछे बन गया तो इसका नाम वास्तविक आभासी हो गया और यहाँ पर सीधा हो गया। ठीक, तो जब वस्तु ध्रुव तथा फोकस के बीच में स्थित हो तो अवतल दर्पण द्वारा उस वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे वस्तु से बड़ा आभासी तथा सीधा बनता है। ठीक, यही हो गया अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। अब हम बात करेंगे कि अवतल दर्पण का उपयोग। अब देखिए अवतल दर्पण में वस्तु जैसे जैसे समीप ला रहे हैं, पहले देखिए यहाँ पर वस्तु दूर था तो प्रतिबिंब बिंदु के आकार का, वस्तु थोड़ा समीप लाए तो थोड़ा बड़ा बना, वस्तु थोड़ा और समीप लाए तो थोड़ा और बड़ा बना, वस्तु ज़्यादा समीप लाए तो अत्यधिक बड़ा बना, यहाँ पर रख दिए तो वस्तु फिर भी देखिए बड़ा बना। तो जैसे जैसे अवतल दर्पण के सामने हम वस्तु लाते हैं उसका प्रतिबिंब बड़ा बनता है, ठीक ना। तो इसका उपयोग जो हम करते हैं जैसे चिकित्सा में, कान में कोई छोटा मोटा दर्द मतलब कि फुंसी है उसको देखने के लिए जो चिकित्सा लोग होते हैं वह इसका उपयोग करते हैं। दांत में कोई दिक्कत है तो वह छोटा होगा, अतः उसको के लिए हम कौन सा दर्पण लगाएंगे, अवतल दर्पण, ठीक ना। तो अवतल दर्पण का उपयोग चिकित्सा के रूप में करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं लिखा गया है कि अवतल दर्पण का उपयोग टार्च, वाहनों में हेडलाइट जिसे कहते हैं, अग्रदीपों में प्रकाश को शक्तिशाली समांतर किरण पुंज प्राप्त करने के लिए किया जाता है। चेहरे का प्रतिबिंब बड़ा देखने के लिए इस दर्पण का उपयोग करते हैं। जैसे कि यदि कोई सैलून है तो उस सैलून में दर्पण में प्रतिबिंब बड़ा बनेगा, तो जो जैसे दाढ़ी बना रहा है तो उसके जो दाढ़ी का कोई छूटा तो नहीं है, जैसे कि एक आध दाढ़ी छूटा तो नहीं है, इसके लिए हम कौन सा दर्पण का प्रयोग करेंगे, अवतल दर्पण का प्रयोग करेंगे। और चिकित्सा के क्षेत्र में भी अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो यह हो गया अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। तो आप ध्यान रखेंगे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि अवतल दर्पण में किस स्थिति में प्रतिबिंब आभासी बनता है। तो आभासी कब बनता है, जब वस्तु ध्रुव तथा फोकस के बीच में हो। यह भी पूछ सकता है कि अवतल दर्पण में किस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु के आकार का बराबर बनता है, तो जब वस्तु कहाँ स्थित हो, वक्रता केंद्र पर।